Good morning students. Welcome to Radisson Roots online classes. I am Mrs. Annpurna Mishra, class teacher of first. Dear students, आज हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? एक ही मात्रा। बड़ा आ की मात्रा से लेके अह तक की मात्राएँ हम सारी पढ़ चुके हैं और आज हम ए की मात्रा फिर से पढ़ेंगे। पुनर्अभ्यास करेंगे किस चीज़ का? ए की मात्रा का। चा चा में ए की मात्रा लगाया तो क्या बन गया? चे। ना ना में ए की मात्रा लगाया तो क्या बन गया? ने। गा गा में ए की मात्रा लगाया तो क्या बन गया? गे। ए की मात्रा लगाकर जो हम उच्चारण करते हैं तो ए, जिस व्यंजन के आगे हम लगाएँगे उसका उच्चारण कैसे करेंगे? ना, चा, गा, ये सब क्या है? व्यंजन। व्यंजन के ऊपर ए की मात्रा लगाकर हम कैसे उच्चारण करेंगे? ना के आगे लगा के ने, गा के आगे गे, इसका उच्चारण ए, ऐसे उच्चारण होता है। अब चलिए मेरे साथ में आप लोग भी रीडिंग करिए। खेल, रेल, बेर, देर, चेला, आ की मात्रा है ना? मे, ला, मा में किस चीज़ की मात्रा है? ए की। ला में किस चीज़ की मात्रा है? आ की। तो इसका उच्चारण हम कैसे करेंगे? मे, ला। इसी तरह रे, खा, उसके बाद दे, खा। इसका उच्चारण आप ठीक से करेंगे और साथ में मात्राएँ भी आप देखेंगे किस शब्द में कौन सी मात्रा लगी है। हवेली, हवेली, सहेली, बरेली, अकेली, सेवाराम, मेवाराम, मलेरिया, बहेलिया। ये आप देखिए कैसे बने हुए हैं। माँ, माँ के बाद क्या है? ला, ला में एक ही मात्रा है तो क्या हुआ? मले। और रा में, रा के आगे कौन सी मात्रा है? ये है छोटी की मात्रा। री, या में किस चीज़ की मात्रा है? आ की। तो हम इसका उच्चारण कैसे करेंगे? मलेरिया। इसी तरह बा, हा, हा में एक ही मात्रा, बहे, ला के आगे कौन सी मात्रा है? छोटी की। तो ली और या में के आगे किस चीज़ की मात्रा है? आ की। तो इसका उच्चारण हम कैसे करेंगे? बहेलिया। ये सारी मात्राएँ हमने पढ़ ली। अब इसके बाद में एक ही मात्रा की एक छोटी सी कविता है, आप मेरे साथ पढ़िए और साथ ही साथ में बोलिए भी। क्या क्या लिखा हुआ है?
चल चले पेड़ तले, चमेली के कितने फूल खिले। सवेरे सवेरे, इसमें वा के ऊपर भी एक ही मात्रा है, रा के ऊपर भी एक ही मात्रा है, तो इसका उच्चारण हम कैसे करेंगे? सवेरे सवेरे। का का के आगे किस चीज़ की मात्रा है? छोटी की। उसके बाद क्या है? सा। उसके बाद क्या है? ना। ना के ऊपर कौन सी मात्रा है? किस चीज़ की मात्रा है बच्चों? एक ही। तो हम इसका उच्चारण कैसे करेंगे? किसने। बा के आगे किस चीज़ की मात्रा है? छोटी की मात्रा। तो हम इसका उच्चारण कैसे करेंगे? बा के आगे छोटी की मात्रा है तो बी। खा के ऊपर किस चीज़ की मात्रा है? एक ही। खे। रा के आगे किस चीज़ की मात्रा है? किस चीज़ के ऊपर ये मात्रा लगी है? एक ही। तो इसका उच्चारण कैसे करेंगे? मिलाकर मेरे साथ में पढ़िए। बिखेरे। किसने बिखेरे? ये किस चीज़ का आ, निशान है? ये प्रश्नवाचक निशान है। किसने, जैसे क्वेश्चन मार्क होता है, ये ये क्वेश्चन मार्क है। किसने बिखेरे फूल ये इतने सारे, प्यारे सारे हमारे। ये कविता का आप लोग घर में पाठ करेंगे, रिवीजन करेंगे और बार-बार पढ़ेंगे ताकि आपको एक ही मात्रा का अच्छी तरह से अभ्यास हो जाए। डियर स्टूडेंट्स, आज का आपका क्लास वर्क है रिक्त स्थान भरिए। सबसे पहले आप डेट डालेंगे, उसके बाद क्लास वर्क, उसके बाद में रिक्त स्थान भरिए, ये हेडिंग डालेंगे। आजा खाना ताज़ा, क्या खाना है? आजा खाना खाजा, खा जा, खाजा ताजा। ये हमने बड़ा की मात्रा में कल कविता पढ़ी थी। बजाना, क्या नहीं बजाना? बाजा। बा में आ की मात्रा, जा में आ की मात्रा। बजाना बाजा, बनमत राजा। हाथ हटाना तब जलाना नया, क्या है नया? पटाखा। क्या है नया? पटाखा। उसके बाद हमने अभी एक ही कविता पढ़ी एक ही मात्रा की, तो चल चले, कहाँ चले? कहाँ चले स्टूडेंट?
पेड़ पेड़ तले चमेली के कितने फूल खिले। उसके बाद में ये बड़ी की मात्रा उसके रिक्त स्थान भरने हैं, बड़ी की मात्रा से भू और ए की मात्रा है। भूखी अपनी, कौन है अपनी भूखी? भूखी अपनी गैया उड़ गई अब चिड़ैया। उसके बाद अब ये कौन सी मात्रा आई है? री की। ये किस चीज़ की मात्रा से फिल किया? आ की। फिर ये आ की मात्रा, फिर ये आ की मात्रा से, फिर ये ए की मात्रा से, और ये कौन सी मात्रा है? बड़े ऊ की मात्रा। ये कौन सी मात्रा है? ए की मात्रा। और ये किस चीज़ की मात्रा है? छोटी की मात्रा। उसके बाद ए की मात्रा, उसके बाद आ की मात्रा। एक कौन आया? नृप। नृप मीन्स क्या होता है? राजा। क्या लाया? कृपाण। क्या लाया स्टूडेंट्स? कृपाण। कृपाण मीन्स क्या होता है? तलवार। ये राजा के पास में रहता है। कृपाण, कृपाण मीन्स छोटी सी से एक उनका अस्त्र रहता है। और उसके बाद घबराया। घबराया क्या होता है? कौन घबराया? मृग घबराया। कौन घबराया स्टूडेंट्स? मृग घबराया। ये वर्क आपको नीट और क्लीन अपनी नोटबुक में करना है।
साथ में डियर स्टूडेंट्स, आपको मेरा परिचय भी लिखना है, पांच वाक्य लिखने हैं इसमें। आपको अपना नाम लिखना है, अपनी उम्र लिखनी है, अपने पिताजी का नाम लिखना है, अपनी माताजी का नाम लिखना है और अपना निवास स्थान लिखना है। ये वर्क आपको नीट और क्लीन करके मेरे पास चेक भी कराना है। और स्टूडेंट्स, ये वर्क करने के साथ में आपको इसको याद भी करना है। Okay, thank you, have a nice day.